नेचर लवर्स, आज हम आपको एक ऐसे पौधे के बारे में बता रहे हैं जो घर की एयर को प्योरीफाई करता है और सुंदर बनाता है। तो इसको आप रूम में रख सकते हैं, रूम के बाहर रख सकते हैं। अगर रूम में रखें तो ऐसी जगह रखें जहां एक घंटे के लिए धूप आ जाए। ये बहुत ही अच्छा पौधा है। कभी-कभी घर में सफोकेशन हो जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाती है, कार्बन मोनोऑक्साइड बढ़ जाती है और ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है, जिससे बहुत सारे बैक्टीरिया और वायरस पनपने लगते हैं। तो ये ऐसा पौधा है जो मॉइस्चर को भी एब्जॉर्ब करता है और एयर को प्योरीफाई करता है, घर के वातावरण को शुद्ध करता है। इसके common name peace lily, शांति लिली, white sales और स्पैथ फ्लावर, इन नामों से इसको जाना जाता है। आप इसको कहीं से ले सकते हैं, नर्सरी से मिल जाता है और बहुत ही अच्छा पौधा है, इसे गमलों में लगा सकते हैं। Botanical name Spathiphyllum wallisii, Spathiphyllum cochleare Spathium, family Araceae. दो स्पीसीज हमने दिखाई हैं, जो पहले वाली थी वो स्पैथिफिलम वैलिसाई थी और ये दूसरी स्पैथिफिलम कोचलियरी स्पैथम है। It purifies air and beautifies room. ये देख रहे हैं आप, इसमें जो ब्रैक्ट्स है ये बहुत सुंदर दिखाई देता है। ये ब्रैक्ट्स जो आपको वाइट फ्लावर की तरह दिखाई दे रहा है और ये स्पैथ है, ये बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं। Chewing its leaves can cause irritation in the throat and burning sensation on the tongue. इससे गले में खराश और जीभ पर जलन सी होती है, जिसके कारण इसको बड़े ध्यान से रखना चाहिए। इसे ना कुत्ता खा सकते हैं, ना बिल्ली खा सकती है, ना जानवर खा सकते हैं, तो इसे उनसे बचा के रखें। White bracts and glossy green leaves makes it very beautiful and attractive. Propagation easily by division. अगर इसे आप बढ़ाना चाहते हैं, एक गमले से चार गमले, दस गमले बनाना चाहते हैं, तो जब इसमें दूसरी ब्रांचेज नीचे से निकलने लग जाती हैं, ऑफसेट आ जाती हैं, तो उन्हें आप हटा करके दूसरे गमले में लगा सकते हैं और नया पौधा तैयार कर सकते हैं। Usage and benefits. Apart from being a showy house plant, amazing peace lily filters the indoor air and helps in reducing the volatile organic compounds. It also absorbs the airborne mold, spores, acetone vapors, excess moisture, carbon monoxide, benzene, xylene, which are a common allergens. बहुत सारी चीज़ों में फ़ायदा करती है। Mold spores can irritate skin and other diseases. Thanks a lot for watching complete video, and if you like it, please don't forget to subscribe my channel for more videos. Thank you.